नमस्कार प्यारे साथियों, एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल स्प्रेडिंग ज्ञान पर। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है दोस्तों, सब्सक्रिप्शन का कोई चार्जेस नहीं है। दोस्तों हम राजस्थान art and culture के बारे में पढ़ रहे हैं और उसमें भी दोस्तों राजस्थान के लोक देवताओं के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। राजस्थान के पंच पीरों के बारे में हमने पढ़ लिया है, उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। उसके बाद में हमने tejaji महाराज के बारे में पढ़ा, फिर दोस्तों हमने कल्लाजी राठौड़ के बारे में पढ़ा। ठीक है, तो आज की क्लास के अंदर हम दोस्तों बात करेंगे तल्लीनाथ जी और मल्लीनाथ जी के बारे में। तल्लीनाथ जी और मल्लीनाथ जी के बारे में आज की क्लास में हम चर्चा करते हैं दोस्तों। दोस्तों बात करते हैं पहले तल्लीनाथ जी महाराज के बारे में। दोस्तों सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इनके यहाँ से बनता है वह है इनका मूल नाम क्या है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मूल नाम क्या है? गांगदेव रांगड़, रांगड़ नहीं है दोस्तों, गांगदेव राठौड़ है ये, राठौड़, गांगदेव राठौड़ है। ठीक है, गांगदेव राठौड़ है, राठौड़, ठीक है, या फिर गांगेदेव राठौड़ भी इनको बोल सकते हैं आप, गांगदेव या गांगेदेव राठौड़। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगा लीजिए आप, काफ़ी बार पूछा जाता है। कहाँ के दोस्तों? शेरगढ़ ठिकाना जोधपुर के शासक थे। शेरगढ़ ठिकाना जोधपुर के शासक थे तल्लीनाथ जी महाराज। ठीक है, चलिए, इनके पिता का नाम क्या था? वीरमदेव। इनके पिता का नाम क्या था? वीरमदेव। रामदेव जी के बड़े जो भाई थे दोस्तों, उनका नाम भी क्या था? रामदेव जी के भाई का नाम भी वीरमदेव था। यहाँ पे इनके पिताजी का नाम भी वीरमदेव है। इनके गुरु कौन थे? तो इनके गुरु थे दोस्तों जालंधर नाथ। कौन थे? जालंधर नाथ, नाथ संप्रदाय से आते थे और गुरु थे दोस्तों कौन? जालंधर नाथ। इनको दोस्तों पर्यावरण प्रेमी देवता भी माना जाता है। पर्यावरण प्रेमी देवता, आप देखेंगे कि राजस्थान के जो lokdevta हैं दोस्तों, पर्यावरण प्रेमी देवता आपके तल्लीनाथ जी महाराज की ही अभी तक आए हैं सिर्फ। आगे आपके देखे जाएंगे एक और देवता जो आएंगे जाम्भोजी महाराज, वो भी आएंगे। ठीक है, चलिए, ये दोस्तों ये जो है इनकी पंचमुखी पहाड़ी है। कौन सी है ये? पंचमुखी पहाड़ी है। और इसी पहाड़ी में दोस्तों कहाँ ये, इसी पहाड़ी में तल्लीनाथ जी महाराज का मंदिर बना हुआ है। तल्लीनाथ जी महाराज का मंदिर बना हुआ है। ये पहाड़ी कहाँ पे है तो आपको याद रखना है पांचोटा गांव। कहाँ पे? पांचोटा गांव जालोर के अंदर है। कहाँ पे? पांचोटा गांव जालोर, जालोर के अंदर ये पहाड़ी स्थित है। और उसमें भी कौन सी? आहोर तहसील, आहोर तहसील के अंदर है। ठीक है, तो आपसे पूछ लिया जाए सीधा ही ज्योग्राफी का क्वेश्चन की पंचमुखी पहाड़ी कहाँ पर है, तो दोस्तों कहाँ पर है आपकी? जालोर जिले के अंदर स्थित है, पांचोटा गांव के अंदर। और वहाँ पे कौन से lokdevta का मंदिर है, तो दोस्तों कौन से हैं? तल्लीनाथ जी महाराज हैं। और इस ये जो क्षेत्र दिखाई दे रहा है यहाँ पे एक भी वृक्ष काटा नहीं जाता है, तो इस क्षेत्र को संरक्षित पहाड़ी क्षेत्र भी बोला जा सकता है। और एक और चीज़ यहाँ से जो जुड़ी है, इस जंगल को क्या बोला जाता है? ओरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ओरण बोला जाता है। तो इतने सारे फैक्ट जो है यहाँ से निकल करके आए हैं दोस्तों। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं।
सारा यहीं लिखा है। मंदिर कहाँ पे है? पंचमुखी पहाड़ी, पांचोटा गांव, जालोर जिला, आहोर तहसील। पशु के बीमार होने पर या जहरीला जानवर काटने पर इनका जो धागा बांधा जाता है या डोरा बांधा जाता है, धागा या डोरा जो है वो बांधा जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे दूसरे देवता के बारे में बात करते हैं, तो वो है अपने मल्लीनाथ जी महाराज। कौन है दोस्तों? मल्लीनाथ जी महाराज। इनका जन्म तेरह सौ अट्ठावन ईस्वी में हुआ था। इनका जन्म तेरह सौ अट्ठावन ईस्वी में कहाँ पे? गोपड़ी गांव सिवाना बाड़मेर में। गोपड़ी गांव सिवाड़ा, गोपड़ी गांव सिवाना बाड़मेर के अंदर ये तल्लीनाथ जी महाराज हैं, ठीक है। इनका जन्म कहाँ हुआ? गोपड़ी गांव, गोपड़ी गांव सिवाना बाड़मेर के अंदर। इनके पिताजी का नाम क्या था? राव तीड़ा जी राठौड़, राव तीड़ा जी राठौड़। और माता का नाम क्या था? जानी दे। माता का नाम क्या था? जानी दे। राव तीड़ा जी राठौड़ जो थे दोस्तों क्या थे? मालानी के शासक थे। मालानी जो बाड़मेर के अंदर गुडा मालानी भी इसको है ना, गुडा मालानी, ये नाम दोस्तों किसके? तल्लीनाथ जी के नाम पे ही पड़ा है। इनकी पत्नी जो है दोस्तों क्या नाम है इनका? रूपा दे। पत्नी का नाम क्या है? रूपा दे। रूपा दे का मंदिर कहाँ पे है? तो इनका मंदिर बना हुआ है कहाँ पे? मजल या मायाजाल, मजल या मायाजाल गांव है बाड़मेर के अंदर। कहाँ पे? बाड़मेर के अंदर इनका मंदिर है दोस्तों। तो पत्नी का मंदिर क्यों बना, इसके पीछे एक छोटी सी कहानी है। इनकी शादी दोस्तों तेरह सौ सत्तासी ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? तेरह सौ सत्तासी ईस्वी में, सत्तासी ईस्वी के अंदर इनकी शादी हुई थी दोस्तों। सत्तावन में इन्होंने रूपा देव माता जी से शादी की थी और दो साल के बाद में दोस्तों नवासी में, सत्तासी में शादी की, नवासी में दो साल बाद में माता रूपा दे की प्रेरणा से इन्हें परम ज्ञान की प्राप्ति हुई। परम ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो एक तरह से कह सकते हैं इनको lokdevta बनाने के पीछे रूपा दे का ही हाथ था। इनका मंदिर मजल गांव बाड़मेर के अंदर है। ये रूपा देवी का मंदिर है, ठीक है। रूपा दे या देवी जो है माता जी, उनका मंदिर है दोस्तों। इनके गुरु कौन है? उगमसी भाटी। गुरु कौन है? उगमसी भाटी। याद रखना है, इनके गुरु कौन है? उगमसी भाटी। और आपके दोस्तों तल्लीनाथ जी के गुरु कौन थे? तो वो थे जालंधर नाथ। जाति राजपूत है और वंश कौन सा है? राठौड़ वंश है। राजपूत में राठौड़ वंश है। कल्ला जी भी राठौड़ वंश के ही थे दोस्तों। मल्लीनाथ जी ने फिरोज तुगलक के सेनापति निजामुद्दीन शाह को हराया था मालवा के युद्ध में। कब? कब दोस्तों? तेरह सौ इकहत्तर के अंदर, तेरह सौ इकहत्तर ईस्वी के अंदर इन्होंने इसको हराया था दोस्तों, ठीक है। तेरह तेरह सौ एट्टी नाइन के अंदर इनको क्या हुआ था? परम ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। ज्ञान की प्राप्ति के दस साल बाद, दस साल तो इन्होंने ज्ञान पे रिसर्च की, ज्ञान की प्राप्ति के दस साल बाद मतलब तेरह सौ निन्यानवे में, तेरह सौ निन्यानवे में क्या हुआ दोस्तों? इन्होंने Marwar के जितने भी प्रसिद्ध संत थे, प्रसिद्ध संत lokdevta, उनकी सबकी क्या है दोस्तों एक सम्मेलन बुलाया, एक धर्म सम्मेलन बुलाया। तो आपसे अगर पूछा जाए कि Marwar के अंदर संतों और लोक देवताओं का सबसे पहला धर्म सम्मेलन किसने बुलाया था, तो किसने बुलाया था? आपके मल्लीनाथ जी महाराज ने तेरह सौ निन्यानवे ईस्वी के अंदर। कब बुलाया था? तेरह सौ निन्यानवे ईस्वी में। कहाँ पे दोस्तों?
बाड़मेर के तिलवाड़ा में, बाड़मेर के तिलवाड़ा के अंदर दोस्तों, ठीक है। और यहीं पर इन्होंने कौन से पंथ की स्थापना की थी? कूड़ा पंथ की। कौन से की? कूड़ा पंथ की इन्होंने स्थापना की थी। रामदेव जी ने कामड़िया पंथ की स्थापना की थी, जिसकी जो महिलाएं होती है वो तेरहताली नृत्य करती हैं, ठीक है। और इन्होंने कौन से पंथ की स्थापना की थी? तो मल्लीनाथ जी ने कूड़ा पंथ की स्थापना की थी। ये देखिए तेरह सौ निन्यानवे ईस्वी में चैत्र कृष्ण द्वितीया, चैत्र कृष्ण द्वितीया के दिन इन्होंने Marwar के संतों, लोक देवताओं और प्रमुख जनों को धर्म सम्मेलन पर आमंत्रित किया। कहाँ पर? तिलवाड़ा बाड़मेर के अंदर। और ये Marwar का पहला धर्म सम्मेलन था, प्रथम धर्म सम्मेलन बुलाया था किसी lokdevta ने। इन्होंने वहाँ पर दोस्तों क्या है, कूड़ा पंथ की स्थापना की, कूड़ा पंथ की स्थापना की। और इसी दिन दोस्तों, इसी दिन इतने जो लोग इकट्ठे हो रखे थे उनके सबके सामने तिलवाड़ा के अंदर, कहाँ पे? तिलवाड़ा के अंदर, जहाँ पर इनका प्रसिद्ध मंदिर भी बना हुआ है, वहाँ पर दोस्तों क्या है, इन्होंने समाधि ले ली, समाधि ले ली। और इसी दिन इसी तिलवाड़ा में दोस्तों पशु मेला लगता है, पशु मेला लगता है। कब? चैत्र कृष्ण एकादशी से चैत्र शुक्ल एकादशी तक, मतलब पंद्रह दिन का लगता है। कृष्ण एकादशी से शुक्ल एकादशी तक सबसे प्राचीन पशु मेला है, सबसे प्राचीन पशु मेला है। चौदह सौ ईस्वी से शुरू हुआ था। सबसे प्राचीन पशु मेला कौन सा है? तो आपको पता होना चाहिए सबसे प्राचीन पशु मेला कौन सा है, तिलवाड़ा का पशु मेला या मल्लीनाथ जी का पशु मेला। और आय की दृष्टि से सबसे ज़्यादा पैसा कमाने वाला कौन सा मेला है? तो वो परबतसर का मेला है दोस्तों, ठीक है। परबतसर का जो मेला है वो है, ठीक है। चलिए, तो इस तरह आपके ये तल्लीनाथ जी महाराज और मल्लीनाथ जी महाराज कंप्लीट कर लिए हैं। अगर कंटेंट अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें सो that ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास ये पहुंच सके। चलिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं कल फिर और एक lokdevta के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।